राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली कितनी सुरक्षित है, इसकी पोल शनिवार रात को खुली। बीच सड़क पर सैकड़ों लोगों के सामने हमलावर आए और दो भाइयों पर ताबड़तोड़ फायरिंग करके निकल गए। यह सब कुछ फिल्मी स्टाइल में हुआ। घटना शनिवार की रात उस वक्त हुई जब केशवपुर मंडी के पूर्व अध्यक्ष अजय चौधरी और उनके भाई जस्सी चौधरी रात करीब आठ बजे तिहाड़ गांव स्थित अपने आवास के पास थे। हमलावरों के एक समूह ने उनकी कार को घेर लिया और सुभाष नगर में एक व्यस्त चौराहे पर उन्हें निशाना बनाते हुए 10 से अधिक गोलियां चलाई। सीसीटीवी फुटेज में कैद हुई इस घटना में तीन हमलावर सफेद रंग की एक कार पर गोलीबारी करते हुए और उसका पीछा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इस दौरान राहगीर रुक गए, लेकिन उनमें से कोई भी पीड़ितों की मदद के लिए आगे नहीं आया। गोली लगने के बावजूद बड़े भाई की जान बचाने के लिए जस्सी ने अपनी जान दांव पर लगा दी। जस्सी बड़े भाई के ऊपर लेट गया और कार को आगे पीछे कर हमलावरों को छकाया। उसने गलत दिशा से कार भगाकर भाई और खुद को अस्पताल पहुंचाया। इस हमले में जस्सी को छह गोलियां लगी हैं, जबकि अजय चौधरी को तीन गोलियां लगी हैं। दोनों भाइयों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। शुरुआती जांच में आपसी रंजिश की वजह से हमला करने की बात सामने आई है और हमलावर तिहाड़ गांव के ही बताए गए हैं। रविवार को दिल्ली पुलिस ने सैंतालीस वर्ष के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जिसने कथित तौर पर अपराध के लिए अपने साथियों को स्कूटी दी थी। अधिकारियों ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी की पहचान राजू उर्फ गुग्गा के रूप में हुई। पुलिस उपायुक्त घनश्याम बंसल ने कहा कि राजू ने अन्य आरोपियों को काले रंग की स्कूटी मुहैया कराई थी, जिसका इस्तेमाल उस समय अपराध में किया गया था। उन्होंने कहा, हमने दो अन्य लोगों की भी पहचान कर ली है और शेष आरोपियों को पकड़ने के लिए आगे की जांच जारी है। उन्होंने कहा कि हरिनगर पुलिस थाने में भारतीय दंड संहिता की धारा 307 और 34 तथा शस्त्र अधिनियम के प्रावधानों के तहत मामला दर्ज किया गया है। पुलिस को शक है कि जेल में बंद गैंगस्टर ने निजी रंजिश को लेकर दोनों भाइयों की हत्या की साजिश रची थी।
रास्ते में हो सकता है रेकी कर रहे हो जो गोली चलाने वाले, तो उन्होंने सुभाष नगर में जाके जो है ना इनके ऊपर अटैक किया और इन्होंने अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश की और फिर गाड़ी वहाँ से इन्होंने पहले टायर भी पंचर कर दिया और उसके बाद जो है गोलियां जो है इनको इतनी सारी मारी गई।
गाड़ी में बस ये दो ही थे, अजय भाई थे और जस्सा भाई थे। अभी वो दोनों हॉस्पिटल कालरा में उनका ऑपरेशन चल रहे हैं, गोलियां लगी है दोनों को।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.